क्या आपको पता है कि क्रोध यानी कि गुस्सा क्यों आता है और इसे निरंतर यानी कि कंट्रोल कैसे करें? जानने के लिए वीडियो एंड तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्रोध क्यों आता है और इसे कैसे करें नियंत्रित? आइए जानते हैं क्रोध क्यों आता है और इसे कैसे करें नियंत्रित। क्रोध या गुस्सा इंसान की प्रवृत्ति होती है जो किसी में अधिक होती है तो किसी में कम। कोई शख्स हर बात पर गुस्सा करने लगता है तो कोई व्यक्ति बड़ी से बड़ी बात पर भी शांत बना रहता है। इसके पीछे हर व्यक्ति का स्वभाव होता है जिसके चलते या तो वो क्रोध को अपने नियंत्रण में कर पाता है या फिर स्वयं ही क्रोध से नियंत्रित होने लगता है। काफी हद तक व्यक्ति का परिवेश और उसके पुराने अनुभव भी उसके क्रोधी स्वभाव के पीछे कारण होते हैं और कई बार व्यक्ति अपने आप को ताकतवर साबित करने के लिए भी क्रोध का सहारा लेने लगता है तो कभी विपरीत हालातों के कारण मिली असफलता, तनाव और कुंठा क्रोध का रूप लेकर बाहर निकलती है। क्रोध क्यों आता है? क्रोध किसी पर भी कभी भी आ सकता है। अपनों पर, परायों पर, बड़ों पर, छोटों पर, घर में या बाहर। क्रोध का कोई दायरा नहीं होता। लेकिन अब वैज्ञानिकों ने गुस्से के कारण का पता लगा लिया है और क्रोध के लिए जिम्मेदार होता है ब्रेन रिसेप्टर। ये मस्तिष्क रिसेप्टर एक एंजाइम है जिसका नाम मोनोएमीन ऑक्सीडेस ए है और हैरान करने वाली बात यह है कि इस रिसेप्टर को अगर बंद कर दिया जाए तो गुस्से से मुक्ति भी मिल सकती है। विज्ञान ने तो एक बार फिर आपकी मदद कर दी है इस रिसेप्टर को ढूंढकर। अब आपकी बारी है अपने गुस्से को नियंत्रित करने की, क्योंकि इस उपाय के अलावा भी ऐसे ढेरों उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने गुस्से से मुक्त हो सकते हैं। इसके लिए सिर्फ इतना जरूरी है कि आप ऐसा करने की इच्छा रखते हो। तो चलिए गुस्सा आने के कारणों को जान लेने के बाद ये भी जान लेते हैं कि इसे दूर करने के लिए क्या किया जा सकता है। क्रोध से होने वाले शारीरिक नुकसान को समझिए। जब भी आपको गुस्सा आता है तब आपके दिल की धड़कनें तेज हो जाती हैं और सांसें भी तेज चलने लगती है। गुस्सा करते समय तो आप ये सब सोच नहीं पाते, लेकिन आपके लिए ये जानना जरूरी है कि क्रोध की स्थिति में बने रहने से शरीर को कितना नुकसान पहुंचता है। High blood pressure, heart attack, सिरदर्द, नींद न आना, त्वचा और पाचन संबंधी समस्याएं होना और शरीर की इम्यूनिटी कम होने जैसी समस्याएं लेकर आता है आपका ये क्रोध। क्रोध से होने वाले मानसिक नुकसान को भी समझिए। क्रोध की उग्रता न केवल आपके शरीर को नुकसान पहुंचाती है बल्कि क्रोधी स्वभाव के कारण आपके दिमाग में हमेशा नकारात्मक विचार ही आया करते हैं और चिंता और अवसाद का आना भी स्वाभाविक ही है। इसके अलावा आप अपने संबंधों को भी क्षति पहुंचाते हैं और स्वयं की छवि को भी विपरीत रूप में प्रभावित करते हैं। अपना ध्यान क्रोध के माध्यम से हटा लीजिए। जैसे ही आपको गुस्सा करने का कोई भी कारण नजर आए, आप अपना ध्यान उस ओर से हटाकर कहीं और लगा लीजिए। आप चाहे तो ऐसा कर सकते हैं, कोशिश जरूर कीजिए। गुस्सा आने पर पानी पी लीजिए या गिनती बोलना शुरू कर दीजिए या फिर गहरी सांसें लेना शुरू कर दीजिए। क्रोध एक तेज गति से आने वाली नकारात्मक भावना है जिससे ध्यान हटाकर इसके प्रभाव को कम किया जा सकता है।
ये सोचिए कि जैसा करेंगे वैसा पाएँगे। कई बार क्रोध में आकर हम कुछ ऐसी बातें कह जाते हैं जो हमारे रिश्तों पर बुरा असर डालती है और कई बार तो रिश्ते टूटने की कगार पर भी आ जाते हैं। ऐसे में आपको अपने दिमाग को ये समझाना होगा कि जैसा आप व्यवहार करेंगे वैसी ही प्रतिक्रिया आपको झेलनी होगी। अपने व्यवहार के प्रति सजगता रखकर आप शुरुआत में अपने गुस्से को कम कर सकते हैं और निरंतर सजग रहते हुए इस क्रोध को अलविदा भी कह सकते हैं। अपने आहार पर नजर डालिए, आप रोजाना अपने भोजन में किस तरह की चीजों का सेवन करते हैं, ये काफी हद तक आपके क्रोध को प्रभावित करता है। अगर भोजन में सादा और पौष्टिक खाना हो तो आप शांत और आरामदायक महसूस करते हैं, लेकिन अगर खाना ज्यादा तैलीय और मिर्च मसालों वाला होता है तो उस दिन आपके स्वभाव में उग्रता बढ़ जाती है। इसलिए अपने भोजन को सात्विक और हेल्दी बनाइए ताकि गुस्सा आपसे दूरी
बनाकर रखे। शरीर को विश्राम दीजिए। कई बार क्रोध आने का कारण स्वभाव न होकर शरीर का थका होना होता है। काम के दबाव और पर्याप्त नींद नहीं ले पाने के कारण आपको गुस्सा आने लगता है। इसलिए अपने शरीर को पूरा आराम दीजिए और अच्छी नींद लेना शुरू कीजिए। ऐसा करने से आपको फर्क खुद ब खुद नजर आने लगेगा। योग से बदलेगा स्वभाव। उग्र स्वभाव को स्थायी मान लेना हमारी भूल होगी। हम चाहे तो अपने स्वभाव को शांत बना सकते हैं, इसके लिए आप योग कीजिए। आसान व्यायाम करने और ताज़ी हवा में सैर करने से आपका विचलित मन शांत होने लगेगा और अगर मन शांत है तो गुस्सा आना कैसे संभव है। प्राणायाम करने की आदत डालिए। गुस्सा करने को अपनी आदत मान लेने की बजाय आप इसे दूर करने के लिए प्राणायाम करना शुरू कर दीजिए। गहरी सांस लेने का अभ्यास करने से आपका मन स्थिर और शांत होने लगेगा और क्रोध का स्वभाव बदलने लगेगा। इसके साथ ही रोज 10 मिनट ध्यान करने से भी आपको बेहद फायदा मिल सकता है। कोई भी मानसिक विकार या आदत कितने समय तक हमारे साथ रहेगी, इसका निर्धारण हम खुद कर सकते हैं। क्रोध भी ऐसी ही एक आदत या स्वभाव है जिसे हम स्वाभाविक मानकर अपनाए रखते हैं और उसके दुष्परिणामों को जीवन भर के लिए स्वीकार लेते हैं। इसकी बजाय अगर हम क्रोध को दूर करने में भी उसी तरह जुट जाए जैसे किसी शारीरिक बीमारी को दूर करने में जुटते हैं तो ये तय है कि आपका क्रोध धीरे धीरे कम होने लगेगा और बहुत जल्द आप शांत स्वभाव को अपनाने में भी सफल हो जाएंगे। तो बस देर किस बात की, क्रोध के साइड इफेक्ट्स को अपने जेहन में उतार लीजिए और अगली बार क्रोध आने पर संयम बरतना शुरू कीजिए। यकीन मानिए ये आसान है और आप कर सकते हैं। उम्मीद है क्रोध क्यों आता है और इसे कैसे करें नियंत्रित की ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और आपके लिए फायदेमंद भी साबित होगी। और ही ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ऑल पर सेट कर दे और वीडियो को लाइक कर दे।